नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको सामने एक और नई रेसिपी लेके आई हूँ new diet system के हिसाब से, जो पीने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी टेस्टी है और आपके स्वास्थ्य के लिए भी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। आज मैं आपको एप्पल और पुदीने का जूस बनाने, यानी एप्पल मिंट जूस मैं आपको बनाने की रेसिपी बता रही हूँ। अभी के सीज़न में ये जो ग्रीन एप्पल है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा अच्छा आ रहा है और इसमें बहुत ज़्यादा रस भरा हुआ होता है, बहुत रसीले होते हैं और इतने ज़्यादा कॉस्टली नहीं, ये सीजनल है सीजनल है और रीजनल है। तो जिस सीज़न में जो फ्रूट सबसे ज़्यादा सस्ता होता है दोस्तों, आप उसी का इस्तेमाल कीजिए। ये आपके इसके न्यूट्रिशन वैसे वैसे इसमें मौजूद रहते हैं। जब भी आप इनको वैसे भी खाते हैं तो भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। लेकिन अब आधा किलो एप्पल को आप एक साथ नहीं खा सकते, यदि इसको जूस बना के पियेंगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है दोस्तों। और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी आपकी बॉडी में एक साथ जाती है रस के रूप में। ये मैंने पुदीना लिया है दोस्तों, ये जब इसके साथ मिला के बनाएँगे तो ये बहुत ही टेस्टफुल जूस बनेगा। एप्पल के बारे में मैं आपको बता देती हूँ, इसमें हाई रिच एंटीऑक्सीडेंट्स होता है और इसमें फॉस्फोरस होता है, कैल्शियम होता है दोस्तों। और दूसरी बात, जिनको भी बैड कोलेस्ट्रॉल की जो होती है शरीर में होता है, उसको ये कम करने का काम करता है। और आपके जो अगर दांतों की समस्या है कैल्शियम वगैरह की और दांतों में दर्द हो रहा है तो आप अगर एप्पल का सेवन करते हैं तो ये आपको दांतों को भी मजबूत बनाता है दोस्तों। इसके अलावा ये आपके लीवर के कैंसर को, आपके लंग्स के कैंसर को भी दूर करने का काम करता है। इसमें हाई रिच एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और डॉक्टर वैसे भी कहते हैं कि अगर आप एक एप्पल का सेवन अब यदि आप रोज़ करते हैं तो आप डॉक्टर से दूर रहते हैं। तो एप्पल इतना ज़्यादा फ़ायदा करता है दोस्तों। और आपकी अगर लीवर के अंदर टॉक्सिन्स है तो ये उसको भी निकालने का काम करता है दोस्तों। और आपके गॉल ब्लैडर में अगर स्टोन हो गया है और अगर आप इसका जूस पीते हैं दोस्तों तो ये आपकी जो बाइल डक्ट होती हैं उसको ये सॉफ्ट करने का काम करता है और धीरे धीरे स्टोन को डिज़ोल्व करने का काम काम भी ये करता है। तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, आपको कभी हार्ट अटैक की प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आप इसका कंटिन्यू यूज़ करते हैं सेब का। अगर एक सेब अगर आप डेली खाते हैं तो ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। पुदीने के बारे में मैंने आपको जब चटनी बनाई थी तब मैंने आपको बताया था, पुदीना जो होता है acidity, gastric trouble, high rich antioxidant होता है, ये भी आपके शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ होता है दोस्तों। तो आइए मैं आपको इसकी रेसिपी बनाने की, जूस बनाने की रेसिपी बता रही हूँ। इसके लिए ये हम जितने भी पुदीने हैं हम इसमें जार के अंदर डाल देंगे दोस्तों। और ये ये जो मैंने एप्पल लिए हैं काट के, वो भी हम इसमें डाल देंगे। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है दोस्तों। और यदि आप एप्पल को यदि आप कैरेट के साथ बनाना चाहो तो भी अच्छा है। और इसको आप क्या नाम, चुकंदर के साथ अगर इसका जूस बना के पीते हैं तो भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। बहुत सबके रूप में ये सबके साथ अलग अलग टेस्ट देता है। आज मैं आपको मिंट के साथ बता रही हूँ, पुदीने के साथ है। मैं इसको ग्राइंड करके जूस बना के लेके आ रही हूँ दोस्तों।
ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जो ग्रीन एप्पल का जूस है वो कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है दोस्तों। इसके अंदर मैंने थोड़ा सा चाट मसाला मिलाया है दोस्तों, ये आपको दिख रहा होगा ऊपर। और इसमें मैंने थोड़ा सा शहद मिलाया है। आप चाहे तो इसमें मिश्री को जो पानी होता है गोल के वो भी डाल सकते हैं। और आप चाहे तो इसके अंदर जो काकवी होता है पतला वाला गुड़ वो भी डाल सकते हैं। आप चाहे तो इसमें आप शहद भी डाल सकते हैं। और ये पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप भी अपने घर पे बना के पिए और आपके जो कमेंट्स हैं, आपके जो अनुभव है वो मुझे अपने कमेंट्स बॉक्स में शेयर कीजिए। और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.